रात के समय ओस एक डिसाइडिंग फैक्टर हो सकती है तो फिर ओस का अफसोस ना हो बन्ले बाजों के लिए कठिन चुनौती है क्योंकि पिछ एक दम हरी है फास बोलर्स के रिए बहुत सारी मदद है बहुत अच्छा खेलेंगे तभी बना पाएंगे रांस अगर मैं कप्तान होता और टॉस जीतता तो बिना सोचे बन्ले बाजी का करता निर ने हैद्स चुना है कप्तान ने और इस टेल्स टीम ने बन्ले बाजी का फैसला किया और एक बड़ा टोटल बनाना चाहेंगे बिल्च्टोर्नमेट की हो रही है ख़र वात तो हास्टी क्रिकेट फरासा हैं को संभल की खेलना हो अ 5 4 3 2 1 गष्ट तो ऐसा बदलाव करने की है कोशिश, फास बोलर को बुलाया गया है खाते में किये हैं चार रंजमा, जबर्दस शॉट से की है शुरुआत साइड में बदलाव, केंदबाजी करने का किया है फैसला फील्डर की अच्छी एफट और बढ़िया थो भी पाप लेगी रिस्टिक्शन्स हो चुकी है समाप तो फिर चौकों पर थोड़ी सी लगाम लगाई जा सकती है अब ये बात तो तह है कि इंके कोच ने नहीं सिखाया होगा इनको ये शॉट बढ़ी आगे, कोई रन नहीं बाजू एक खोल दी अमपायर ने वाइड का किया है इशारा फिल्डर ने जान जोग दिया इस गेंद को रोकने के लिए आज आसानी से रन मिलेंगे नहीं अब ये शॉट आपको नहीं मिलने वाला प्रिकेट कोचिंग मैनुवल में फ्लोग, कदमों का बहतरीन इस्तमाल और उससे भी बहतरीन शॉट, चॉका विल्लर की अच्छी है फर्प और बड़िया थोग करीबी मामला मिला भागय का साथ बल्लेबास को थोड़ा क्रैंप किया एक और डॉट बॉल गेंदबास किया चीते को पीछे छोड़ दें इतनी तेज भागा ये बल्लेबास झाल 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 प्रेस बाद बड़े शॉट का प्रेयास प्रेस बाद बड़े शॉट का प्रेयास स्टम्स का निशाना साधा और सही तीर निशाने पर जबरदस्त अपील बल्ले बास भी असमंजस में अंपायर ने कहा आप सुरक्षित हैं नौट आउट करार दिया कि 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 स्मैक छे नहीं आठ नहीं दस रंग दीजिये इस शॉट को इतनी दूर गई है येंद की डिप्लेस्मेंट बंगवानी पड़ेगी आसानी से मिलने वाली है नहीं कि मॉंस्ट्रा सिक्स कूरी तरहां से छका दिया है बल्ले बास को एक और डॉट गेन अब दबाव बढ़ता हुआ बल्ले बाजी की ठीम पर एक्सलेंट इनिंग्स ये बरावली का मुका अब इन्हें सिरफ कि समय है स्पिन के इंट्रोडक्शन का शुरुवात कर रहे हैं और स्पिनर के साथ कि शॉर्ट इतना सीधा कि तीर शर्मा जाए ऐसा स्ट्रेट राई मैदान पर नए है जनाब ये पैविलियन से सेट होकर आए है चौके से शुरुवात कि अच्छी एक और बढ़िया थ्रूब गुड रन कहने को तो छे रन है लेकिन लंबाई देखे शॉर्ट की तो मिलने चाहिए आठ या दस स्टैंज में फील्डर नहीं होते वहीं से मंगवा लीजिए क्योंकि मिलेंगे छे पहली गेंद पर छक्का इससे बहतर शुरुवात कहां है संभव स्टंपिंग की एक जोरदार अपील कीपर आश्वस्त हैं ओन फील्ड अपायर में तीसरे अंपायर से मदद मांगी है इस टचन गो कीपर का जबर्दस प्रदाशन सुरक्षित अपनी विकेट अपनी विकेट नहीं गवानी है यहां इनको तो फिर जस्गो बाक तो बेसिक्स फील्डर और गेंदबास का अच्छा तालमेल बढ़िया थ्रो विक सिंगल पारी की शुरुवात अच्छे अंदाज में टाउन दा ग्राउंड सीधा शॉट लेकिन कहलाएगा स्क्लॉक इस मौके को चौके में किया तब्दील ओर गो गिया समा और इस गेंद के साथ हुआ और समा खूबसूरत गेंद हवा में तैड़ती हुई नजर आईए बनलेबास के मन में है थोड़ी सी शंका अभी भी है खामोश फूर्ती से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो बहुत ही साधारन रणिंग बिट्वीन दा विकेट्स विकेट गवाया मेहदवपूल विक तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर फीस पराइने ने बनलेबास उमीद यही है कि टीम प्लान के साथ हो जु सूरच अफड्राइफ स्टंपिंग की जोरदार अपील कीपर आश्वस्त हैं और यह क्या आउट करार दिये जा सकते हैं घर तीसरे अंपायर से मांगी गई है मदद क्रीज से बहार निकले थे लेकिन हो गए स्टंप कि अब इन्हें सिर्फ अपने बेसिक्स के साथ जुड़े रहना है अगर नीव मजबूत होगी तो इमारत बड़ी खड़ी हो सकती है कि अगर कि यह कि चौक्य के साथ ओवर समा और इस शॉट के साथ मैच किया अपने नाम कि या तो आपको जीत मिलती है या आपको सीख मिलती है जीतने वाली टीम को बधाई जरूर है लेकिन हारने वाली टीम यहां से बहु मुल्य सीख लेगी और आगे की तरफ चलेगी कमाल की स्ट्राइकिंग देखी आज हमने इस बल्लेबास के बल्ले से और इसमें कोई शक नहीं कि मैंनो दो मैच का खिताब इनकी जोली में प्राइकिंग अब्राइकिंग